Hello my lovely foodies, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Gobi manchurian रेसिपी। ये बनाने में बहुत ही आसान होती है और स्टार्टर्स में अगर आप पार्टी के लिए या बच्चों के लिए कुछ बनाना चाहते हैं तो gobi manchurian is one of the recipe जो आप घर पे ट्राई कर सकते हैं। तो बिना वक्त गवाए चलिए बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले हमें ले लेना है एक गोभी का फूल। ये रेसिपी हम फूल वाली गोभी से बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले जो डंठल वाला इसका पार्ट होता है हमें उसको अलग कर देना है और जितने भी इसके फ्लोरेट्स हैं हम उसको अलग कर देंगे गोभी से। तो पहले हम इसको मोटा-मोटा अलग कर देंगे, बाद में हमें एकदम छोटे-छोटे जितना एक बाइट होता है ना उतना एक बाइट के हिसाब से हमें गोभी के फ्लोरेट्स निकाल लेने हैं। तो गोभी को छोटा-छोटा कट कर लेने के बाद हमें एक बोल ले लेना है। बोल में हम सारी गोभी को डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर जितने में गोभी डिप हो जाए ना उतना पानी हमें इसमें डालना है। तो पानी डाल लेने के बाद इसमें हम डालने वाले हैं एक टेबल स्पून के बराबर नमक, ताकि ये अच्छे से जो भी इसमें डर्ट है या कोई जैसे गोभी में हल्का फुल्का कीड़ा वीड़ा रहता है तो वो पानी में डिप होके अलग हो जाए। तो इसको हमें रख देना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए साइड पर। अब हम चॉपिंग कर लेते हैं अपनी वेजीज़ की जो हम इसमें डालने वाले हैं और तड़के की भी साथ ही साथ तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है चार लहसुन की कलियाँ और इसको हम बारीक बारीक चॉप करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसके बाद हमें ले लेनी है दो हरी मिर्च और हरी मिर्च को भी हमें इसी साइज़ में बारीक बारीक कट करके एक प्लेट पे निकाल लेना है। तो हरी मिर्च काट लेने के बाद इसको भी हम उसी प्लेट में रख देंगे एक बारी के लिए साइड पे। अब बारी है प्याज कट करने की। तो प्याज हमें हाफ जो अनियन है वो बारीक बारीक कट करना है, एकदम फाइनली जो हम चॉप करते हैं ना वैसा कट करना है। और बाकी बचे हुए आधे प्याज को हमें मोटा मोटा कट करना है। तो कट कर लेने के बाद इसको हमें जो इसके हर लेयर होती है ना उसको खोल खोल के अलग अलग कर देना है। तो ये वाले प्याज को भी हम अभी के लिए प्लेट में साइड पे रख देंगे। और अब बारी है हमारी शिमला मिर्ची की। तो मैं यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च ले रही हूँ। इसको हमें जैसे हमने प्याज कट किया है एकदम बारीक बारीक उसी शेप में हमें इसको बारीक बारीक एकदम कट करना है। तो शिमला मिर्ची को कट कर लेने के बाद इसको हम साइड पर रख देंगे। और अब बारी है जो गोभी हमने भिगा के रखी थी उसको चेक करने की। तो अब हम इस गोभी को कम से कम दो से तीन बार दूसरे पानी से साफ़ कर लेंगे ताकि इसमें जो बची कुची कोई भी गंदगी है वो निकल जाए। अब हमें एक बोल ले लेना है और उसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच मैदा, साथ में हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और उसके बाद हम डालने वाले हैं एक बड़ा चम्मच चावल का आटा। तो चावल का आटा इसमें डाल लेने के बाद अब हमें इसमें डालना है आधा चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। साथ में हम डालेंगे एक बड़ी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आने वाला है, इससे कोई तीखा नहीं होगा इसमें।
और साथ में हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। चम्मच में हल्का फुल्का अदरक लहसुन का पेस्ट रखा है तो उसमें मैं हल्का सा पानी डाल के उसको वापस से पूरे बैटर में डाल दूँगी। उसके बाद हमें इसमें डालना है आधी चम्मच के बराबर काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च पाउडर डाल लेने के बाद हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को एक साथ मिक्स कर देंगे अच्छे से और इसमें हल्के हल्के से पानी हम ऐड करेंगे ताकि एक अच्छा स्मूथ बैटर हमको बन के तैयार होके मिल जाए। तो पानी हमें स्लोली ऐड करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना बने और हमारा जो बैटर है वो एकदम स्मूथ बन के आए। तो पानी ऐड कर लेने के बाद इसको कंटिन्यूसली हम चलाते रहेंगे और लास्ट में इसमें हम डालने वाले हैं एक चम्मच के बराबर कोई भी ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं या फिर मस्टर्ड ऑयल, आपके पसंद का कोई भी ऑयल आप इसमें डाल देंगे। अब इसमें पानी की कंसिस्टेंसी आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बैटर हमारा ऐसा होना चाहिए कि जब भी हम इसमें गोभी डालें ना तो एक लेयर हल्की सी गोभी के ऊपर बन के आनी चाहिए। तो गोभी यहाँ पर मैं सारी की सारी जितनी हमने कट करके रखी थी उसको हम इस बैटर में डाल देंगे। अब इसको अच्छे से हम हाथों की मदद से पूरे बैटर को मिक्स कर देंगे गोभी में। तरीके से हमको गोभी को मैरिनेट करके रखना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो उसमें ना एक बहुत अच्छी लेयर आनी चाहिए हमारे इस बैटर की, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। तो अब हमारा ये मैरिनेशन तैयार हो चुका है, इसको हम छोड़ देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो पंद्रह से बीस मिनट के बाद हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और जैसे ही हमारा जो तेल है वो एकदम गरम हो जाता है तो एक एक करके हमें जो मैरिनेट की हुई हमने गोभी रखी थी उसके फ्लोरेट्स हम इसमें डाल देंगे। तो इसको हमें डीप फ्राई करना है। तो ये दो बार डीप फ्राई होने वाला है, इसलिए हम फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे। तो इसको अच्छे से हमें डीप फ्राई कर लेना है। जैसे ही ये हल्का गोल्डन ब्राउनिश कलर का हो जाएगा तो हम इसको दूसरी साइड पलट लेंगे ताकि जो गोभी है हमारी वो चारों तरफ से अच्छे से डीप फ्राई हो जाए। टाइमिंग की अगर आपको मैं बात बताऊँ तो ये कम से कम पाँच मिनट लगाता है पूरा डीप फ्राई होने में। तो पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हमें इसे डीप फ्राई करना है। तो चलिए गोभी फ्लोरेट्स हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट पर। तो उसके लिए एक छलनी की मदद से पहले जितना भी इसका एक्स्ट्रा ऑयल है हम इसको वापस से तेल में ही छान लेंगे और सेम यही प्रोसेस फॉलो करके हमें सारे फ्लोरेट्स को डीप फ्राई करके प्लेट पे साइड पे निकाल लेना है। तो एक बारी जैसे ही सारे हमारे एक बारी तल लेंगे ना हम लोग, तो इसको हम गैस को एकदम फुल फ्लेम पे करके और ऑयल को एकदम एक्सट्रीम हॉट करके हमें वापस से ये सारे फ्लोरेट्स उसमें डाल देने हैं और उसको एक से दो मिनट के लिए डीप फ्राई कर लेना है। तो एक बार ही हम इसको एक से दो मिनट के लिए जैसे ही डीप फ्राई कर देंगे तो हम इसको निकाल लेंगे वापस से एक प्लेट पे। तो यहाँ पर एक छालने की मदद से हम इसको जो एक्स्ट्रा भी ऑयल इसमें है वो उसको छान लेंगे और इन सबको वापस से प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे फ्लोरेट्स हमारे रेडी हुए हैं। तो चलिए अब इस डीप फ्राइड गोभी को हम Manchurian का रूप दे देते हैं। तो अब हमें ले लेना है एक पैन, उसमें हम डाल लेंगे दो बड़े टेबलस्पून ऑयल। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाता है तो हम उसमें डालेंगे जो हमने बारीक कटा हुआ लहसुन रखा था वो, साथ में हमने डालनी है कटी हुई हरी मिर्च और इन दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे।
तो तेल में इसको अच्छे से भून लेने के बाद जैसे ही लहसुन का कलर हमारा हल्का हल्का ब्राउनिश कलर का होने लगेगा तो हम इसमें डाल लेंगे जो हमने बारीक कटे हुए प्याज रखे थे वो। तो प्याज को भी अब हमें अच्छे से भून लेना है इसमें। जैसे ही ये हल्का हल्का ब्राउनिश कलर प्याज में आने लग जाएगा तो अब हम इसमें डालेंगे जो हमने बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची रखी थी वो। तो इसको भी अच्छे से भून लेना है, हमें उसको ओवर कुक नहीं करना है। और ये जो सारा तड़का हम बना रहे हैं ना, ये एकदम हाई फ्लेम पे बना रहे हैं। तो इसको एक मिनट के लिए सौते करने के बाद हमें इसमें डाल लेने हैं प्याज, जो मोटा मोटा हमने प्याज कट करके रखा था वो। तो इसको भी हमें लाइट पिंकिश जैसी कलर इसका प्याज का हो जाएगा तब तक हमें भूनना है। उसके बाद मैं यहाँ पर इसमें डाल दूँगी दो बड़े चम्मच शेज़वान सॉस। तो शेज़वान सॉस की जगह आप रेड चिली सॉस भी इसमें डाल सकते हैं। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच सोया सॉस। उसके बाद मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच विनेगर इसमें डाल रही हूँ। उसके बाद हमें इसमें डालना है टोमेटो केचप। तो यहाँ पर दो से तीन बड़े टेबल स्पून टोमेटो केचप हम यूज़ कर रहे हैं। और इसके बाद हम इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे पूरे मसाले को। और ये हाई फ्लेम पे मसाला बन रहा है तो इस बात का आप खास ख्याल रखिएगा। जैसे ही मसाले में बॉयल आएगा तो हम इसमें डाल लेंगे एक कटोरी पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पूरे मसाले में। तो उसके बाद हमें यहाँ पे ले लेना है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर एक कटोरी में और उसमें हल्का सा पानी डाल के हम उसका एक अच्छा सा स्लरी होती है ना वैसे बना लेंगे। तो एक अच्छा सा घोल तैयार कर लेने के बाद बिना जिसमें कोई गांठें ना हो उसको हम ऐड कर देंगे अपने इस मिक्सचर में। तो तड़के के साथ जैसे ही आप इसको मिक्स करेंगे ना तो अब हमारी जो ये ग्रेवी है ना वो हल्की हल्की गाढ़ी होने लगेगी। जैसे जैसे ये बॉयल आता रहेगा ना इसमें तो ये गाढ़ी होती रहेगी। अब मुझे यहाँ पर सोया सॉस की थोड़ी कमी लग रही थी, कलर एकदम अच्छा नहीं आ रहा था, तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच के बराबर सोया सॉस उसमें और ऐड कर दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग सोया सॉस को एडजस्ट कर सकते हैं। तो लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा टीस्पून के बराबर नमक, क्योंकि जितने सॉसेज हम इसमें यूज़ कर रहे हैं ना उन सब में भी ऑलरेडी नमक होता है, तो नमक को आप स्वाद अनुसार अपने एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे ही हमारी ग्रेवी में बॉईल आ जाएगा तो हम उसमें डाल देंगे ये गोभी जो हमने डीप फ्राई करके रखी थी। ग्रेवी में डाल लेने के बाद इसको हम एक से दो बार ही चलाएंगे करची से, और ऊपर से हम इसमें डाल देंगे जो स्प्रिंग अनियन होता है ना हमारा वो, तो उसके बारीक बारीक कट करके आप स्प्रिंग अनियन इसमें ऐड कर दीजिए। बहुत अच्छा स्वाद और बहुत अच्छी फ्लेवर इससे आती है इसमें। तो एक एक से दो मिनट के लिए हम इसको बस और पकाना है। उसके बाद हमारी जो Gobi manchurian है वो एकदम रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी फटाफट से हमने ये Gobi manchurian और इतने आसान तरीके से रेडी कर दिया है। तो आज ही बनाइए इस रेसिपी को और मुझे कमेंट्स में बताइए आपको ये पसंद आई या नहीं। और सर्व करते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखें, इसमें ऊपर से स्प्रिंग अनियन और सफ़ेद तिल को हल्का हल्का स्प्रिंकल कर दीजिए, उससे आपकी रेसिपी बहुत निखर के आती है। तो दोस्तों अगर आज की रेसिपी आपको मेरी ये पसंद आई हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और रेसिपी को लाइक करना ना भूलें। आपको पसंद आए तो आप इसको शेयर भी करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बराबर टाइम पे मिलती रहे। तो मैं जल्दी मिलूंगी आपसे नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching.